सोच समझकर चालाकी से बात करें, सभी सुनेंगे आपको। आइए जानते हैं कैसे। नंबर एक, करंट टॉपिक्स पर बात करो। कई बार जब हम किसी से मिलते हैं तब हाय हेलो कैसे हो ये सब बातें तो हो जाती हैं, पर उसके बाद आगे का क्या बोलना है ये समझ में नहीं आता। तो ऐसे में आप करंट टॉपिक्स पर बातें करें, फिर चाहे वो ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतने की बात हो, पॉलिटिक्स के बारे में कोई नई न्यूज़ हो, कोई नई फिल्म आई हो या देश विदेश के बारे में कोई ब्रेकिंग न्यूज़ हो। आपको ये समझना है कि जिससे आप बातें कर रहे हो उसके इंटरेस्ट के हिसाब से करंट टॉपिक चुनना और बात करनी है। नंबर दो, सामने वाले के इंटरेस्ट के हिसाब से बात करो। बात करते वक्त सामने वाले के इंटरेस्ट के हिसाब से बात करो। मतलब अगर सामने वाले को स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट हो तो स्पोर्ट्स के बारे में बातें करो, अगर फिल्मों में इंटरेस्ट हो तो किसी फिल्म के बारे में बातें करो। इससे वो आपसे ज़्यादा खुलकर और अच्छे से बात कर पाएंगे और आपकी बातचीत ज़्यादा अच्छी तरीके से हो पाएगी। नंबर तीन, सामने वाले के मूड के हिसाब से बात करो। आप जिससे बात करने वाले हो पहले उसका मूड देखो और उस हिसाब से उसके साथ बातें करो। जैसे अगर सामने वाला किसी बात को लेकर खुश है या किसी बात को लेकर दुखी है तो आपको भी उस हिसाब से उससे बात करनी है। भले ही उस वक्त आपका मूड ठीक नहीं हो, पर कुछ समय के लिए आपको सामने वाले के मूड के हिसाब से बात करनी है। ऐसा करने से बातचीत अच्छी तरीके से हो पाएगी। नंबर चार, बीच-बीच में हंसी मजाक कीजिए। अपनी बातचीत को मज़ेदार बनाने के लिए आप थोड़ा हंसी मजाक भी कर सकते हो। जैसे खुद की कुछ फ़नी बातें बताकर हंसा सकते हो। ऐसा करने से सामने वाला आपके साथ और भी ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करेगा और वो कुछ बातें शेयर कर पाएगा। यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, जैसे हंसी मजाक करते वक्त सामने वाले को आपकी किसी बात का बुरा नहीं लगना चाहिए। अगर आप आपसे बड़े किसी व्यक्ति से बात कर रहे हो या अपने सीनियर से बात कर रहे हो तो ऐसे में आप उनसे हंसी मजाक मत करो, क्योंकि हो सकता है उन्हें ये बात अच्छी ना लगे। नंबर पाँच, मुद्दे की बात करो। कभी-कभी हम अपनी बातों को विस्तार के साथ बताने लगते हैं और इस वजह से लोगों को आपकी बातें बोरिंग लगने लगती हैं। बातों को विस्तार रूप से बताने की बजाय आप कम शब्दों में सीधे मुद्दे की बात करो और अगर आपकी बात में वाकई दम होगा तो लोग आपकी बात ज़रूर सुनेंगे और फिर उसके बाद आप सारी बातें विस्तारित रूप से बता सकते हो। पर बात की शुरुआत करते वक्त आप कम शब्दों में सीधे मुद्दे पर बात करें। चालाकी से बात करने का ये सबसे सटीक तरीका है।
नंबर छः, बहसबाजी मत करो। अगर बातचीत के दौरान सामने वाला अपनी ही बात पे अड़ा हुआ है और वो आपसे बहस कर रहा है तो ऐसे में आप ये देखिए कि जिस बात को लेकर सामने वाला आपसे बहस कर रहा है वो बात आपके लिए कितनी मायने रखती है। अगर वो बात मायने नहीं रखती है तो उस बात को लेकर बहसबाजी करने का कोई मतलब नहीं बनता। तो ऐसे में आप चालाकी से बात करके, यानी कि कोई बहाना बनाकर वहाँ से निकल सकते हो और बहसबाजी से बच सकते हो। नंबर सात, कोई भी बातचीत इस तरह से टालो। अगर आप किसी इंसान से बातचीत करने से बचना चाहते हो तो आप उसे सामने से तो ना नहीं कह सकते। ऐसी परिस्थिति में जब वो इंसान आपके पास बात करने की कोशिश करे तो उसे कम से कम शब्दों में बात करो और उसने जिस चीज़ के बारे में आपसे बात की है सिर्फ उसी चीज़ के बारे में बात करें। अगर किसी चीज़ के बारे में आपको बात नहीं करनी तो थोड़ा सा इमोशनल होकर उनसे उस चीज़ के बारे में बताने से मना कर दें। इससे उस इंसान को बुरा भी नहीं लगेगा और आप इस तरह से चालाकी से बात करके उनसे बातचीत करने से बच सकते हैं। नंबर आठ, बॉडी लैंग्वेज का इस्तेमाल करो। बात करते वक्त आप अपने हाथों का मतलब हैंड मूवमेंट्स का, चेहरे के हाव भाव यानी फेशियल एक्सप्रेशन का इस्तेमाल करो। बात करते वक्त चेहरे पे एक हल्की सी स्माइल रख के बात करो, आई कांटेक्ट ठीक करो, सामने वाले की बातें सुनते वक्त सर हिलाओ। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको बातचीत करते वक्त इस्तेमाल में लेनी है। इससे लोग आपकी बातें ध्यान से सुनेंगे, आपकी बातों से बोर नहीं होंगे, लोगों की नज़र आप पर रहेगी और आप लोगों पर अच्छा प्रभाव डाल पाओगे। मान लो अगर आप स्टेज पे खड़े हो और आपके सामने लोगों की भीड़ है, तब आप बॉडी लैंग्वेज का और ज़्यादा खुलकर इस्तेमाल कर सकते हैं, लोग आपकी बातें अच्छे से समझ पाएँ। नंबर नौ, सही ढंग से बात को ख़त्म करें। कई सारे लोग बातचीत तो सही ढंग से कर लेते हैं, पर जब बात को ख़त्म करने का समय आता है तब वो सही ढंग से ख़त्म नहीं कर पाते और इससे लोगों को लगता है कि आप उनसे बात करने में इंटरेस्टेड नहीं हैं। आपको चालाकी से बात को ख़त्म करना है, जैसे आपसे बात करके अच्छा लगा, आपके विचार अच्छे लगे, आप अच्छे इंसान हो, इस जैसे वाक्यों का इस्तेमाल करना है। मतलब आपको सामने वाले इंसान को स्पेशल फील कराना है, जिससे कि सामने वाले इंसान आपसे खुश हो जाएगा और आपकी बात अच्छे ढंग से ख़त्म हो पाएगी। Thanks for watching.